Hello friends, welcome to my YouTube channel ViaNet Health. Myself Bhavya here. Today I have come up with a new healthy video for you. तो आज की इस हेल्थ वीडियो में हम बात करेंगे सर दर्द के इलाज के बारे में। सर दर्द हो जाना हमें ज़्यादा काम की वजह से या फिर टेंशन की वजह से होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचार बताऊंगी जिससे आपका सर दर्द चुटकी में ठीक हो जाएगा। तो आइए देखते हैं हमारे इस वीडियो को। टिप नंबर वन, एक ग्लास गर्म पानी के अंदर आपको धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और थोड़ा सा आंवला पाउडर मिलाकर रात को सोने से पहले पीना है। अगर डेली आप रात को सोने से पहले इस पानी को पिएंगे तो आपका सर दर्द जल्दी ही ठीक हो जाएगा। टिप नंबर टू, सर दर्द को दूर करने के लिए नाक के छेद के अंदर आपको दो बूंद देसी घी की या फिर सरसों के तेल की डालनी है। इसको डेली डालने से आपका सर दर्द हमेशा के लिए गायब हो जाता है। टिप नंबर थ्री, ज़्यादा धूप में घूमने के कारण भी हमारे सर में दर्द होने लगता है। तो अगर आप भी तेज़ चिलचिलाती धूप के कारण अपने सर दर्द से परेशान हैं तो जब भी आप धूप के बाद घर पर आएँ तो आपको एक ग्लास पानी के अंदर एक चम्मच चीनी और थोड़ा सा नमक डालकर पीना है। आपको सर दर्द इसलिए होता है क्योंकि हमारे शरीर में सॉल्ट की कमी हो जाती है और उस कमी को पूरा करने के लिए आपको यह पानी ज़रूर पीना चाहिए। इससे आपका सर दर्द जल्दी ही ठीक हो जाएगा। Tip number four, black tea. Black tea को आप घर पर बनाकर ही अपने सर दर्द को दूर कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको गर्म पानी के अंदर थोड़ा सा अदरक का पेस्ट और एक चम्मच चीनी और नींबू का रस और शहद को मिलाकर पीना है। अगर आप इस पानी को पिएंगे तो आपका सर दर्द जल्दी ही ठीक हो जाता है। टिप नंबर फाइव, तुलसी के पत्ते। तुलसी के हरे भरे पत्ते आपके सर दर्द को भगाने में काफ़ी अच्छा घरेलू उपचार है। तो इसके लिए आपको तुलसी के पौधे में से तुलसी की पत्तियों को निकालना है और इन पत्तियों को आप कच्चा चबाइए। इसको डेली चबाने से आपको कभी भी सर में दर्द नहीं होगा। टिप नंबर सिक्स, बादाम। बादाम खाने से आपका सर दर्द भी जल्दी ही दूर हो जाता है। आप चाहे तो बादाम के तेल को अपने सर पर मालिश करने से भी सर का दर्द जल्दी ही ठीक हो जाता है, क्योंकि बादाम के तेल के अंदर ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो आपकी बॉडी के हर पेन को दूर करता है। तो यह सब थे सर दर्द के घरेलू उपचार। अगर आपको भी अक्सर सर दर्द की प्रॉब्लम रहती है तो आपको इन घरेलू उपचार को ट्राई करना चाहिए। तो आज की इस हेल्थ वीडियो में इतना ही।
ऐसी ही और हेल्दी वीडियोस लेकर मैं फिर आऊँगी। तब तक आप अच्छा खाइए और स्वस्थ बने रहिए और हमारे चैनल ViaNet Health को आज ही सब्सक्राइब कीजिए। Till then eat healthy and stay fit. Thank you. आज की इस हेल्थ वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कैसे आप सर्दी ज़ुकाम से राहत पाएं। आज की इस हेल्थ वीडियो में मैं बताऊंगी मोती।